दोस्तों, आप सभी को सुबह का नमस्कार। आज मैं आपको चिंतन पढ़ाने वाली हूँ। अगर आप सी टेट और टेट की तैयारी कर रहे हो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। यहाँ पे आपको अच्छे से तैयारी करा दी जाएगी। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आएगा तो शेयर करिएगा ताकि मेरे चैनल से और लोग भी जुड़ सकें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए पढ़ते हैं चिंतन। तो चिंतन है क्या, पहले हम हम लोग जानते हैं कि चिंतन है क्या। तो देखिए, चिंतन है कि एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है। याद रखिएगा, ये एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है, शारीरिक प्रक्रिया नहीं है। यानी हम लोग कोई चीज़ पे विचार करते हैं, सोचते हैं तो दिमाग लगा के सोचते हैं, ना कि हाथ पर चला के। तो इसीलिए चिंतन एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति समस्या समाधान के लिए सोचता है, विचार करता है। यही क्या कहलाता है, चिंतन कहलाता है। तो याद रखिएगा आप लोग कि इसमें जो है चिंतन में व्यक्ति जो है वो समस्या समाधान के लिए सोचता है, विचार करता है, यही क्या कहलाता है, चिंतन कहलाता है। और चिंतन क्या है, चिंतन एक मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया है। उसके बाद है देखिए, चिंतन प्रक्रिया में प्रतीकों व चिन्हों के आधार पर चलती है। भाषा के अभाव में चिंतन व्यक्त करना कठिन है। तो देखिए, जैसे अगर आप किसी चीज़ के बारे में विचार कर रहे हो, कुछ सोच रहे हो, कुछ भी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए सोच रहे हो, तो आपको सिंबल और जैसे प्रतीक चिन्ह यानी कि उसका अगर चित्र बन जाएगा आपके सामने और सिंबल भी बन जाएगा और फिर आप उसके बारे में विचार भी करोगे। लेकिन ये बात हमेशा महत्वपूर्ण है कि बिना भाषा के आधार पे आप नहीं सोच सकते। अगर कुछ भी आप सोच रहे हो, विचार कर रहे हो, तो उसमें भाषा ज़रूर होगा। हाँ ठीक है, आप कुछ भी सोचोगे, कुछ भी विचार करोगे, उसमें क्या होगा, भाषा ज़रूर होगा। अगर हम किसी के बारे में विचार कर रहे हैं, यानी आप किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हो कि या तो चलिए आप कोई आपकी गाड़ी उड़ी है, स्कूटर वगैरह ख़राब हो गया है, आप सोच रहे हो उसको बनवाना है, ये करना है, तो उसमें क्या क्या लगेगा, ये सब आपको प्रतीक चिन्ह भी दिखाई देंगे और भाषा भी आपके मन में चलेगी कि ये बनवाना पड़ेगा, यहाँ देना पड़ेगा, वो ये यूज करेगा या कुछ भी आप उसको। लेकिन इसमें जो भाषा है बहुत इंपॉर्टेंट है। बिना भाषा के आधार पर चिंतन करना, क्या व्यक्त करना कठिन है, तो ये याद रखिएगा। चिंतन तथा कल्पना दोनों ही ज्ञानात्मक और रचनात्मक मानसिक प्रक्रिया है। वही चिंतन और कल्पना यानी आप विचार करना या सोचना, ये सब आपका रचनात्मक और ज्ञानात्मक मानसिक प्रक्रिया है। उसके बाद हम लोग कुछ इम्पोर्टेंट लोगों की परिभाषाएं हैं देख लेते हैं। तो गैरेट का मानना है कि चिंतन एक प्रकार का अदृश्य व्यवहार है। मतलब वो मानते हैं कि चिंतन ऐसा व्यवहार है जो हमें दिखाई नहीं देता, जिसमें सामान्य रूप से प्रतीकों और चिन्हों का प्रयोग होता है। इनका भी मानना वही है कि चिंतन ऐसा व्यवहार है जो हमें दिखाई नहीं देता और हम प्रतीक और चिन्ह ये सब के माध्यम से विचार करते हैं और इसमें इस सब चीज़ का प्रयोग होता है। कानन तथा हैंगमन का मानना है कि प्रतिमाओं, प्रतीकों, संप्रत्यों, नियमों तथा मध्यस्थ इकाइयों का जोड़ तोड़ जो है वो क्या है, चिंतन है।
उसके बाद है रॉस के अनुसार क्या है, तो रॉस जी मानते हैं कि चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पक्ष है। और वैलेंटाइन क्या मानते हैं, तो मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से चिंतन शब्द का प्रयोग उस क्रिया के लिए होना या किया जाना चाहिए जिसमें श्रृंखलाबद्ध विचार किसी लक्ष्य की ओर अविराम गति से प्रवाहित होती है। तो देखिए दोस्तों, ये चारों लोग का मुझे इम्पोर्टेंट लगा परिभाषा, इसलिए मैं ले आई, तो आप लोग को अच्छे से थोड़ा पढ़ लीजिएगा। तो देखिए, जो चिंतन प्रक्रिया की शुरुआत जो होती है वो समस्या सामने से होती है, यानी कोई आपको प्रॉब्लम आया हुआ है, कोई समस्या आपके सामने आएगी तो भी आप चिंतन करना चालू करोगे कि मतलब इसका सॉल्यूशन कैसे होगा, ये कैसे सॉल्व करें, तो इसी उसके समाधान के लिए आप सोचोगे। तो वही दिया है कि चिंतन प्रक्रिया की शुरुआत जो होती है वो समस्या सामने से होती है। और चिंतन में भाषा, प्रतीक, प्रतिमाओं का काफ़ी योगदान है। ये तो मैंने आपको बताया, बिना भाषा के आप चिंतन कर नहीं सकते। आप किसी के बारे में विचार करोगे, सोचोगे तो उसमें आप सोच, उसमें आपका भाषा का प्रयोग जरूर होगा। प्रतीक, प्रतिमाओं यानी चित्र भी आपको दिखाई देगा, सिंबल या कोई भी चीज़ के बारे में आप सोचना विचार करना है तो उसको आपको प्रतीक, प्रतिमाओं और भाषा का योगदान होता है। चिंतन एक जटिल मानसिक प्रक्रिया है जिसके सहारे प्राणी किसी समस्या का समाधान करता है। चिंतन जो है वो एक जटिल मानसिक प्रक्रिया है। या जैसे मान लीजिए आप, जैसे मैं आपको बताते हैं, जैसे आपके घर में आप कुछ भी आपका सामान बिगड़ गया, टीवी सीवी बिगड़ गया हो, तो आप अगर उसके बारे में सोचोगे कि इसको बनाना है तो आपके सामने जो टीवी है ये आपको तो दिखाई दे ही रहा है, ठीक है। ये प्रतिमा जो आपको अच्छी टीवी की दिख ही रही है कि इसको बनाना है, ये इसमें ये यूज होगा, कुछ भी यूज होगा, कहाँ होगा, क्या होगा, तो ये सब विचार करोगे तो यही चीज़ है कि इसमें जो है प्रतीक, प्रतिमाएँ, भाषा जो है काफ़ी योगदान है। और ये जो है इसके सहारे किसी प्राणी की समस्या का समाधान भी करता है। तो देखिए दोस्तों, चिंतन के हम लोग साधन देख लेते हैं। तो चिंतन के साधन भी वही मैं बताई, जब आप सोचते हैं तो आपके सामने कोई फ़ोटो के रूप में सामने आ जाती है। आप किसी के बारे में विचार करो या कुछ भी सोचो या कुछ, चलो मूवी से ही ले लेते हैं, किसी आप एक्टर वक्टर के बारे में सोचोगे तो आपको तुरंत उसका चेहरा आपके सामने आ जाएगा। संप्रत्ययन कॉन्सेप्ट, संप्रत्यय यानी पूरे सामान्य वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। संप्रत्यय क्या करता है? पूरे सामान्य वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है। उसके बाद है आपका प्रतीक चिन्ह। प्रतीक चिन्ह है कि जैसे कि सिंबल्स, सिग्नल के रूप में, यानी कि आप कुछ भी सोचोगे, चलिए अच्छा आप, आप सोच रहे हो कि गाड़ी हम लेके जा रहे हैं, बीच में आ गया सिग्नल्स आ गया, ग्रीन लाइट जल रही, रेड लाइट जल रही, तो आप उसको भी आपको दिखेगा, ठीक है। प्रतीक चिन्ह दिखेगा, सिंबल कोई भी चीज़ का हो, जैसे कि आप कुछ भी कर रहे हो तो आपको सिंबल याद आएगा, सिग्नल के रूप में या सिग्नल सिंबल्स के रूप में आपको प्रतीक चिन्ह जो है दिखाई देगा। भाषा, बिना भाषा के चिंतन आप नहीं कर सकते, ये मैंने बताया आपको। तो दोस्तों अब चिंतन के मैं प्रकार देख लेती हूँ। तो चिंतन के प्रकार जो है ये चार है। प्रत्यक्ष या मूर्त चिंतन। तो प्रत्यक्ष मूर्त चिंतन क्या है? तो देखिए, जिस चीज़ का हम अनुभव कर चुके हैं या जो चीज़ हमारे सामने प्रत्यक्ष रूप से उपलब्ध हुई है उसे मूर्त चिंतन करते हैं। वही एग्जाम्पल ले लीजिए, जैसे आपके घर में कोई चीज़ बिगड़ चुकी है, कोई सामान है, कोई वस्तु है, एक या कोई भी चीज़ है तो आप उसके सामने आपको तो दिखाई दे रही है, सामने है और हम उसका अनुभव कर चुके हैं, यानी मेरे सामने दिखाई दे रही है तो प्रत्यक्ष रूप से उपलब्ध हुई है तो इसे ही क्या करेंगे, प्रत्यक्ष या मूर्त चिंतन कहते हैं। अमूर्त चिंतन वो होता है जो हमारे चीज़ सामने उपलब्ध नहीं हुई है, प्रत्यक्ष रूप से हमको नहीं दिखाई दे रही है, वो अमूर्त चिंतन। ये चिंतन जो होती है ये काल्पनिक होती है। जैसे आप सोच लो कि मैं एक दिन मतलब कि मैं पीएम बन गया हूँ, पीएम के चेयर पर बैठा हूँ, तो ये काल्पनिक है। तो जो ये काल्पनिक चिंतन होती है, वैज्ञानिक लोग जो होते हैं ये काल्पनिक चिंतन ज़्यादा इन लोग करते हैं। इन लोग कोई भी चीज़ कल्पना करके उसको बनाते हैं, उसको उसका प्रैक्टिकल करते हैं। तो काल्पनिक चिंतन जो होती है ये आपको प्रत्यक्ष रूप से सामने नहीं दिखाई, उपलब्ध नहीं है, उसके बारे में हम लोग चिंतन करते हैं, उसके बारे में कल्पना करते हैं। या आप ही सोचो कि हम आप पीएम बन गए हो या आप बहुत ज़्यादा सबसे धनी व्यक्ति बन गए हो दुनिया के, आप यहाँ घूम रहे हो वहाँ घूम रहे हो, तो ये सब एक ठो कल्पना काल्पनिक चिंतन है, ठीक है। यही आता है आपका मूर्त चिंतन में। अब एक आता है विचारात्मक चिंतन। तो इस चिंतन को तार्किक चिंतन भी कहते हैं। इस किसी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जटिल तार्किक हम विचार करते हैं, उसे विचारात्मक चिंतन कहते हैं। ये चिंतन जो है सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है, ठीक है। ये चिंतन जो है सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। ये चिंतन जो है इसे तार्किक चिंतन भी हम कहते हैं। उसके बाद आता है आपका सृजनात्मक चिंतन। ये चिंतन है कि किसी नई चीज़ को निर्माण करना, किसी नई चीज़ के बारे में सोचना या निर्माण करना सृजनात्मक चिंतन कहलाता है। तो दोस्तों ये आपके चिंतन के प्रकार हो गए। तो विचारात्मक चिंतन यानी यथार्थवादी चिंतन या तार्किक चिंतन, तो इसमें भी आपके दो प्रकार हैं, अभिसारी चिंतन, अपसारी चिंतन। तो इसके बाद जो मैं वीडियो बनाऊंगी वो अभिसारी चिंतन, अपसारी चिंतन पर बनाऊंगी, तो आप लोग वीडियो देखना ज़रूर। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ कमेंट में बताइएगा, लाइक शेयर भी करिएगा दोस्तों। धन्यवाद।